Hello dear students, welcome in fifth semester. मेरा नाम है प्रज्ञा गावंडे, माई सेल्फ प्रज्ञा गावंडे। मैं आपको Medicinal Chemistry पढ़ाऊँगी। तो आज हम लोग देख लेते हैं व्हाट इज़ Medicinal Chemistry। आप लोगों का Medicinal Chemistry सेकेंड है, ये सब्जेक्ट कोड है B P five zero one, Medicinal Chemistry second. हम लोग Medicinal Chemistry क्यों पढ़ते हैं, तो इसमें हम लोग क्या पढ़ते हैं, तो ये हम लोग देख लेते हैं। इसमें हम लोग किसी भी ड्रग का फंडामेंटल स्टडी करते हैं, उसके स्ट्रक्चर देखते हैं कि क्या स्ट्रक्चर है, उसके थेरेपेटिक यूजेस क्या है। अगर हम उसके स्ट्रक्चर में कुछ भी मॉडिफिकेशन करते हैं तो उसके इफ़ेक्ट के ऊपर क्या फ़र्क पड़ता है, कि जो एक्टिविटी वो शो कर रहा है उसके ऊपर क्या फ़र्क पड़ता है। जैसे कि हम एग्जाम्पल के लिए मैं बताती हूँ, जैसे ये है हमारा फिनॉल, ठीक है। मैंने यहाँ पर सब्सटीट्यूशन कर दिया इस पोजीशन पे, इस पोजीशन पे, तो इसकी अगर ये कोई एक्टिविटी शो करता है, फिनॉल एज अ एंटीबैक्टीरियल भी यूज़ किया जाता है मोस्टली, तो ये अगर यहाँ पे और यहाँ पे अगर हमने कुछ सब्सटीट्यूशन कर दिया तो वो क्या एक्टिविटी शो करेगा, ठीक है। इस तरह से हम लोग देखते हैं, अगर यहाँ पर कर दिया तो क्या यहाँ पे नहीं करा, यहाँ कर दिया तो यहाँ पे क्या एक्टिविटी शो करेगा, इसकी थेरेपेटिक इफेक्ट के ऊपर, मतलब इसकी थेरेपी एक्टिविटी के ऊपर क्या इफेक्ट हो पड़ेगा। नाउ हम लोग इसमें सबसे फर्स्ट देखेंगे एंटी हिस्टामिनिक एजेंट्स। अब एंटी हिस्टामिनिक एजेंट क्या होते हैं, तो वो मेडिसिन्स होती है जो कि एलर्जी के लिए, एलर्जी को ट्रीट करती है एंड हाइपर सेंसिटिव रिएक्शन, जैसे कोल्ड हो गया, हाई फीवर हो गया, अदर एलर्जी का कंडीशन हो गई, उसे जो ट्रीट करने का काम करते हैं वो क्या कहलाते हैं हमारे एंटी हिस्टामिनिक एजेंट। ये क्या करते हैं, रिलीव करते हैं नेसल कॉन्जेक्शन, स्नीजिंग, हाइव्स को रिलीव करने का काम करते हैं। शॉर्ट टर्म ट्रीटमेंट में इसे यूज़ किया जाता है, एंटी हिस्टामिनिक एजेंट्स को शॉर्ट टर्म में यूज़ किया जाता है, शॉर्ट टर्म ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है। इसके हम लोग रिसेप्टर देखेंगे, H one receptor, H two receptor के बारे में देखेंगे, उसका डिस्क्रिप्शन देखेंगे। इसमें जितनी ड्रग यूज़ होती है according to receptor, H one antagonist जो कि एच वन को का जो कि ब्लॉक करते हैं, एच टू को ब्लॉक करते हैं। एंटागोनिस्ट मतलब उसके अगेंस्ट एक्शन शो करना, एगोनिस्ट मतलब जो कि उसके उसी की तरह एक्शन शो करते हैं, उसे हम बोलते हैं एगोनिस्ट। और एंटागोनिस्ट मतलब उसके डिफरेंट, मतलब उससे अलग एक्शन शो करना। तो यहाँ पे हम लोग उसके एक एक ड्रग के बारे में देखेंगे और जिसके ऊपर स्टार है यही ड्रग हम लोग डिस्क्राइब करेंगे, ठीक है। इनका मैकेनिज्म देखेंगे हम लोग, Medicinal Chemistry में सार देखेंगे, यूजेस देखेंगे, डोज देखेंगे, ये सब हम इसमें देखेंगे। Now gastric proton pump inhibitor. Gastric proton pump inhibitor मतलब जो कि गैस्ट्रिक एसिड को, पेप्टिक अल्सर को के सिक्रेशन को इनिबिट करने का काम करती है। Means block the gastric inhibiting gastric acid secretion that block and reducing the production of stomach acid. ये क्या करती है, इस स्टमक में एसिड के सिक्रेशन को कम कर देती है या फिर उसे ब्लॉक कर देती है। Now second है हमारा anti neoplastic. What is anti neoplastic? ये सभी को पता होता है। Anti neoplastic means acting to prevent, inhibit और halt the development of neoplasm. Neoplasm means tumour. Tumour क्या होता है? जब सेल्स, एक सेल, दो सेल, इस तरह से जब वो गुच्छा बना लेती है, मतलब यहाँ पे एक सेल इकट्ठी हुई, फिर उसके बाद में दूसरी, दूसरी के बाद में इसे, इसे पूरा एक गुच्छा बना लेती है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, ट्यूमर। और ट्यूमर भी अलग-अलग तरह के होते हैं, एक सिंपल ट्यूमर होता है और एक कैंसर ट्यूमर होता है। तो जो हम लोग कैंसर ट्यूमर को ट्रीट करने के लिए यूज़ करते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं, एंटी नियोप्लास्टिक एजेंट्स। ये क्या यूज़ होता है, it is also called as anti cancer agent, chemotherapy and chemocytotoxic. Chemocytotoxic क्यों बोला है, कीमो मतलब जो कैंसर के ट्रीटमेंट में जो मेडिसिन यूज होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, कीमो। एंड साइटोटॉक्सिक मतलब साइटो मीन्स सेल और टॉक्सिक मतलब जो कि उसके सेल की वजह से, जो ट्यूमर की वजह से जो टॉक्सिक रिएक्शन हो रही है उसके अगेंस्ट जो एक्शन शो करते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं, कीमोसाइटोटॉक्सिक एजेंट। और इसे हम लोग क्या बोलते हैं, एंटी नियोप्लास्टिक एजेंट्स। इसी के क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग हम लोग देखेंगे एल्काइलेटिंग एजेंट्स क्या होते हैं, उसमें जो ड्रग्स रहती है, then फिर anti metabolic, antibiotic, plant produced, miscellaneous, ये सभी हम लोग इसके क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग ड्रग के बारे में डिस्क्राइब करेंगे। Now unit second, ये हमारी फर्स्ट यूनिट थी। इसमें हमारे क्या क्या टॉपिक थे, anti histaminic agents, gastric proton pump inhibitor, anti neoplastic agents, Anti cancer. Now unit second, anti anginal drug. Anti anginal drug मतलब जो कि एंजाइना को ट्रीट करने में यूज होते हैं। अन क्या होता है anti anginal drug is an anti anginal is a drug used in the treatment of angina pectoris. Angina pectoris, angina क्या होती है? Angina is a heart condition characterized by a narrowing the coronary arteries. Coronary arteries कहाँ प्रेजेंट होती है? हमारी हार्ट में प्रेजेंट होती है। यहाँ पे क्या होता है, जो हमारी कोरोनरी आर्टरीज होती है वो क्या हो जाती है, ब्लॉक हो जाती है। ठीक है, यहाँ पे ये जैसे हमारी आर्टरी है ये, तो ये क्या होती है, इधर से ब्लॉक हो जाती है, इधर से ये इस तरह से ब्लॉक हो जाती है। तो जो हमारा ब्लड फ्लो होता है इसमें से, तो उसमें क्या होती है, उसमें प्रॉब्लम आती है, उसमें क्या लगता है, प्रेशर लगता है। उस वजह से क्या होता है, हार्ट में कई बार दर्द होता है। तो ज़रूरी नहीं है कि वो हार्ट अटैक ही हो, वो एंजाइना भी हो सकता है, एंजाइना भी हो सकता है। तो उसी को ट्रीट करने के लिए, मतलब जो आर्टरी है जो ब्लॉक हो चुकी है, जैसे ये ब्लॉकेज हो गया है, तो उस ब्लॉकेज को ये क्या करती है, ख़त्म कर देती है। उस ब्लॉकेज को ये क्या करती है, इस तरह से ये ख़त्म करने का काम करती है। ठीक है, in simple words the drug act by increasing coronary blood flow and oxygen supply. जिस अगर कोरोनरी आर्टरी के जो ब्लॉकेज है ये कम हो जाएंगे, जैसे ये ब्लॉक हो चुका है, अगर ये ब्लॉकेज हट जाएंगे तो ब्लड इजीली फ्लो होगा। जब ब्लड इजीली फ्लो होगा हार्ट में तो ऑक्सीजन सप्लाई भी इजीली हो जाएगी, है ना, पूरी बॉडी में ऑक्सीजन सप्लाई भी इजी हो जाएगी। तो ये क्या करते हैं, एंजाइनल ड्रग क्या करती है, कोरोनरी आर्टरीज को जो ब्लॉकेज हो गया है उसको हटाने का काम करती है और ब्लड फ्लो को इंक्रीज करती है। नाउ इसमें क्या आ जाते हैं, vasodilator and calcium channel blocker. ये भी ये अकॉर्डिंग टू क्लासिफिकेशन है, हम लोग देखेंगे। इसमें जो ड्रग आती है वो हम describe. Now diuretic. Diuretic means जो ऐसी ड्रग जो कि डायूरेटिक में काम आती है, जो यूज्ड इन द डायूरेटिक, वो हम लोग इसमें देखेंगे। Anti hyper hypertensive agent. Anti hypertensive means hypertensive में जो यूज़ की जाती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, anti hypertensive agent. Now unit third, anti arrhythmic drug. एक होता है हाइपरटेंसिव, एक होता है अरिथमिक ड्रग्स, जो कि अरिथमिक में यूज़ की जाती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, एंटी अरिथमिक। ये भी हम लोग देखेंगे। इसमें जो ड्रग आती है वो सबसे मेन है क्यूनिडीन।
एंटी हाइपरलिपिडेमिक एजेंट्स, जो कि लिपिड हाइपरलिपिड मतलब जो लिपिड के फॉर्मेशन बढ़ जाता है उसको कम करने का काम करती है, उसके अगेंस्ट एक्शन शो करती है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? Anti hyperlipidemic agents. Coagulant and anticoagulant, आपको सभी को पता है कोगुलेंट क्या होता है, जो रक्त का थक्का जमना, ठीक है, इन सिंपल लैंग्वेज क्या बोल सकते हैं हम लोग इसे, रक्त का थक्का जमना। जब हमारा ब्लड जो है वो एक बल्कि ग्रुप में आ जाता है, मतलब थक्का जम जाता है, जैसे आपको कहीं चोट लग गई, चोट लग गई और वहाँ पे क्या हो जाता है, एकदम आप रब ना करो तो क्या हो जाता है, रक्त का थक्का जम जाता है, वो धीरे धीरे ग्रीन रहता है, ग्रीन मतलब रेड, रेड से ग्रीन हो जाता है, तो उसे हम लोग फिर ब्लैक होता है, ठीक है, तो वहाँ पे क्या हो जाता है, रक्त का थक्का जमना। तो उसके लिए हम लोग सबसे फर्स्ट लाइन ड्रग क्या यूज़ करते हैं, warfarin. Drug used in congestive heart failure. Now unit fourth, इसमें हम लोग देखें drug acting on endocrine system. Endocrine system मतलब जो कि बॉडी के अंदर होते हैं, ठीक है, मतलब एंडो मतलब अंदर, तो एंडोक्राइन सिस्टम में मतलब जो भी हार्मोन्स यूज़ किए हो, हार्मोन्स सॉरी जो भी हार्मोन्स प्रेजेंस रहते हैं उसके बारे में हम लोग इसमें स्टडी करेंगे। Like sex hormone, drug of erectile dysfunction, sorry oral contraceptive, corticosteroids and thyroid and anti thyroid drug, ये सब क्या है हमारे एंडोक्राइन हार्मोन्स है। Now anti diabetic agents, जब अगर ये हार्मोन्स का सिक्रीशन बढ़ जाता है तो हम लोग उस टाइम जो यूज़ करते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं, एंटी एंडोक्राइन ड्रग्स, जो कि मतलब drug acting on endocrine system, जो कि इन हार्मोन्स के सिक्रेशन को कम करने का काम करती है। किस कई बार होता है तो किसी का थायराइड बढ़ जाता है तो उस वजह से क्या होता है, जब थायराइड बढ़ जाता है या कम हो जाता है तो गॉइटर होता है, है ना, घेंगा रोग हो जाता है, कैल्शियम की कमी की वजह से होता है, थायराइड की वजह से होता है, तो यही सब चीज़ें। Now unit five, anti diabetic agents. सभी को पता है डायबिटीज़ में जो यूज़ की जाती है ड्रग्स, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, एंटी डायबिटिक एजेंट्स, जो किसकी वजह से होती है, इंसुलिन की वजह से होती है। इंसुलिन कहाँ प्रेजेंट होता है, पैनक्रियाज में प्रेजेंट होता है। Now local anaesthetic, anaesthetic सबको पता है, एनास्थेटिक मीन्स जो कि पेन को, पेन सेंसेशन को ब्लॉक करने का काम करता है। अगर कहीं पे स, मतलब सॉरी, अगर सर्जरी होती है तो हम लोग उस टाइम क्या देते हैं, एनास्थेशिया देते हैं। तो ये क्या है, लोकल एनास्थेटिक, मतलब स्पेसिफिक बॉडी के पार्ट के ऊपर ही हम लोग इसे देते हैं। Absence of pain sensation, create a absence of pain in specific location of the body without a loss of consciousness. मतलब वो स्पेसिफिक बॉडी, जैसे अगर आपको मान लीजिए आपको सिर्फ आपके लेग्स के ऊपर ही करना है, मतलब वहाँ पे ही आपको कुछ चोट लग गई है या फिर वहाँ पे, तो आपको क्या होगा, लोकल एनेस्थेटिक दिया जाएगा। और इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट क्या है, लीडोकेन। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट हम लोग पढ़ेंगे लीडोकेन। और बुक इसमें आपको विल्सन Medicinal Chemistry की सबसे बेस्ट बुक है फोए, फोए सबसे बेस्ट बुक है, आप फोए प्रीफर करिए। रेमिंगटन भी अच्छी है, आप रेमिंगटन यूज़ कर सकते हैं। बॉगल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की है। Okay, thank you. Next lecture में हम लोग इसको हमारी फर्स्ट यूनिट स्टार्ट करेंगे, anti histaminic agents. Thank you.